Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज की इस वीडियो में आपको प्रैक्टिकली चेक करके बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने जो हेड का साइज है उसे खुद से चेक कर सकते हो और हेड के साइज के अकॉर्डिंग अपने लिए जो सही साइज का हेलमेट है उसे चुन सकते हो। अब फ्रेंड्स देखो, जिस तरह से हर एक इंसान का जो हेड का साइज है वो अलग-अलग होता है, सेम उसी तरह से क्या होता है कि जो जॉ का साइज होता है, ठीक है, जो हमारा चेहरे का साइज होता है वो भी अलग-अलग होता है, किसी का पतला होता है, किसी का मोटा होता है। इसलिए जरूरी है सही साइज का हेलमेट, जो कि एक तरफ जहां आपकी Riding को सेफ बनाएगा, वहीं दूसरी तरफ सही साइज के हेलमेट पहनने से क्या होगा कि जो आपका लगातार Riding के वक्त हेलमेट पहनने से जो हमारे कान लाल हो जाते हैं, यहाँ पे दुखने लगता है, जो जॉ है, जो जबड़ा है वो दुखने लगता है, ये सब प्रॉब्लम दूर हो जाएंगे। तो इसी के बारे में आपको प्रैक्टिकली आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं। साथ ही आपके लिए एक बोनस कंटेंट ये भी है जो कि शायद आपको पता बिल्कुल भी नहीं होगा कि इंडिया में क्या है कि चूंकि अलग-अलग ब्रांड के हेलमेट्स मिलते हैं तो हर एक ब्रांड का जो साइज है वो दूसरे से डिफर करता है। एक ब्रांड का जो मीडियम साइज है वो दूसरे ब्रांड का लार्ज साइज बन जाता है, एक ब्रांड का जो लार्ज है वो दूसरे का एक्सेल भी होता है, क्योंकि सबका जो हेड के अकॉर्डिंग जो चार्ट है वो अलग-अलग होता है। तो आगे इस वीडियो में आपको हर एक ब्रांड का हेड के साइज के अकॉर्डिंग जो हेलमेट का चार्ट है वो भी शो कर दूंगा, आप उसका स्क्रीनशॉट लेके रख लेना और आगे जब भी आप कभी हेलमेट खरीदोगे तो वहां पे वो बहुत ज्यादा काम आने वाला है, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो चलो पहले मैं आपको क्या करता हूं कि जो हेड का साइज है उसके अकॉर्डिंग नाप के बताता हूं हेलमेट का साइज, उसके बाद मैं आपको जो जॉ है, जो हमारा जबड़ा होता है उसके अकॉर्डिंग साइज में क्या डिफरेंस होता है वो बता दूंगा। और हाँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मेरे अकॉर्डिंग जो आप online top 10 budget helmet खरीद सकते हो उसका भी लिंक मैं दे दूंगा, तो वहां पे जाकर आप उसे चेक कर सकते हो। तो आगे इस वीडियो को पूरा जरूर से देखें और अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। अब फ्रेंड्स यहाँ पे आप ध्यान दो कि जब हम लोग मेजरिंग टेप के हेल्प से हेड का साइज मेजर करते हैं हेलमेट का पता करने के लिए, तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप हमेशा से इस तरह का जो लूज टेप होता है, जो टेलर्स वगैरह यूज़ करते हैं टेप, इसका ही यूज़ करें। अगर आप ये वाला जो हमारा टेप है इसका यूज़ करोगे तो इससे सही मेजरमेंट नहीं आएगा। और यहाँ पे आपको ये भी समझ लेना होगा कि इस तरह के टेप में मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ पे तो चाहो तो आप इंच में भी कर सकते हो मेजर यहाँ पे, ठीक है। इंच के अलावा क्या है कि आप मिलीमीटर में भी चेक कर सकते हो, लेकिन बेस्ट होता अगर आपको हेड का साइज सही पता करना है हेलमेट के हिसाब से उसके अकॉर्डिंग, तो आप यहाँ पे जो सेंटीमीटर है सेंटीमीटर में ही मेजरमेंट को करें। अब यहाँ पे देखो कि हेड का कौन सा पोजीशन हमें मेजर करना, तो आईब्रोज से कम से कम 2 सेंटीमीटर ऊपर होना चाहिए आपको मेजर जो कर रहे हो आप, और जो कान है कान से 1 सेंटीमीटर ऊपर आपको मेजर करना है। तो चलो इसी के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे मेजर करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इस तरह से पीछे ले आता हूँ, एक बार चेक कर लेते हैं इसका साइज, ठीक है, यहाँ पे सही है।
चलिए, तो आईब्रो से करीब करीब दो सेंटीमीटर ऊपर, तो यहाँ पे आप देख लो, ठीक है, एक बार आप नज़दीक से दिखा दो यहाँ पे, तो आपको दिखाई दे रहा है 59 सेंटीमीटर, ठीक है, एग्जैक्टली 59 सेंटीमीटर इनका जो हेड का साइज़ है। अब फ्रेंड्स मैं आपको हेलमेट साइज़ का जो स्टैंडर्ड चार्ट है वो शो करूंगा। अलग-अलग ब्रांड का जो चार्ट है वो वीडियो में आपको आगे मालूम चलेगा। अब देखो यहाँ पे ये वाला जो हेलमेट साइज़ का इन सेंटीमीटर वाला चार्ट देख रहे हो, यहाँ पे आप देख सकते हो ऊपर में जो हेड का साइज़ है वो सेंटीमीटर में लिखा हुआ है और नीचे में आप देख सकते हो कि किस साइज़ का हेलमेट ज़्यादा सूटेबल है इस पर्टिकुलर हेड के लिए, वो आपको देखने को मिल रहा है। जो हेड हमने यहाँ पे टेस्ट किया था वहाँ पर निकला था 59 सेंटीमीटर, तो यानी कि इस हेड के लिए जो सूटेबल होगा, जो आइडियल हेलमेट का साइज होगा वो होगा एल, यानी कि लार्ज साइज का हेलमेट। वैसे आप अपने हेड का जो साइज है वो मेजर करके इस वीडियो में कमेंट जरूर से करना, साथ ही वीडियो में आगे जो मेरे हेड का साइज है वो भी मैं आपको शो करने वाला हूं। वीडियो अगर आपको अभी तक अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दे, और हाँ, आप किस ब्रांड का हेलमेट पहनते हो ये आप इस वीडियो में कॉमेंट जरूर से करें। अब देखो जो दूसरा पॉइंट है ये और ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप गलती यहाँ पे मत करना। पहले पॉइंट से ये तो क्लियर हो गया कि हेड के साइज के अकॉर्डिंग आपको किस साइज का हेलमेट को पहनना चाहिए, तो आपको जो हेलमेट का ऊपर का जो पोर्शन है वो तो अच्छी तरह से फिट आ जाएगा, लेकिन यहाँ पे जो चेहरे का जो साइज है, जो जॉ का साइज है वो भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, पहले मैं आपके साथ वो शेयर कर देता हूँ। फ्रेंड्स अब यहाँ पे देखो परफेक्टली साइज हेलमेट के लिए क्या-क्या जरूरी है। सबसे पहले तो चेक करने के लिए आप जो स्ट्रैप है इसे अच्छी तरह से पूरा लगा देना। पहला पॉइंट यहाँ पे ये है कि जब आप हेलमेट को पहनो तो ऊपर से लेकर कंप्लीटली यहाँ जॉ तक, ठीक है, बिल्कुल नीचे तक कहीं पे भी ज़्यादा प्रेशर नहीं पड़ना चाहिए। जब आप दो चार पाँच मिनट तक लगातार हेलमेट को पहने रखोगे तो ये आपको फील हो जाएगा कि भाई कहीं पे एक्स्ट्रा प्रेशर पड़ रहा है कि नहीं पड़ रहा, ये इंपॉर्टेंट है। अभी जो पैडिंग होती है, ठीक है, तो हर एक हेलमेट में आप देखोगे कि जो पैडिंग है वो अलग-अलग होती है, किसी में कम किसी में बहुत ज़्यादा पैडिंग होती है। तो यहाँ पे ये ज़रूरी है कि जब आप हेलमेट को पहनो तो जैसे मैं बात कर पा रहा हूँ आराम से, तो कई बार क्या हो जाता है कि जब आप इस तरह से कुछ बोल रहे हो तो आपके दांतों से आपके जो चिक्स है वो कटने लगते हैं, वो नहीं होना चाहिए। यानी कि यहाँ पे ये वाले पोर्शन पे भी ज़्यादा प्रेशर नहीं पड़ना चाहिए, इस बात का ख्याल रखिए। फिटमेंट के साथ और भी कुछ चीज़ों को आपको चेक करना है। पहला पॉइंट यहाँ पे ये निकल कर आता है कि जब आप हेलमेट पहन के इस तरह से अपने हेड को लेफ्ट राइट ऐसे मूव कर रहे हो, ये बहुत ज़रूरी चेक करना, ठीक है। थोड़ा आप कस के भी चेक कर लेना ऐसे करके, ठीक है। तो जब यहाँ पे आप ऐसे चेक कर रहे हो उस टाइम पे ऐसा नहीं है कि आप इस तरह से मोड़ रहे हो और ब-, जो हेलमेट है वो इस तरह से मुड़ जा रहा है, ये, ये तो मैं प्रेशर लगा के दिखा रहा हूँ आपको करके, ये नहीं होना चाहिए। ये आराम से जब आप लेफ्ट राइट कर रहे हो तो आराम से ये हेलमेट भी मूव करना चाहिए, ये जरूरी, ठीक है। अब जब ऊपर हेड को आप, क्योंकि जब राइड कर रहे हो तो कई बार ऊपर देखते हो नीचे देखते हो ऐसे, तो Riding के वक्त ये भी जरूरी है कि फिटमेंट सही है, आपको हेडेक वगैरह नहीं हो, ठीक है, यहाँ पे दर्द नहीं हो, उसके लिए जब आप ऊपर से नीचे इस तरह से ऊपर नीचे कर रहे हो तो ऐसा नहीं कि ऊपर से नीचे कर रहे हो तो हेलमेट इस तरह से आगे आ जाए, ये नहीं, ये भी फिटमेंट सही होना चाहिए, आराम से ये इस तरह से मूव करना चाहिए। ये भी है कि भाई आपका हेलमेट जो है वो फिट है। अब जब आप अपने हेड को कुछ इस तरह से साइड वेज ऐसे मूव कर रहे हो तो वहाँ पे भी आप देख लेना कि आपका जो हेलमेट है वो आपका जो हेड के मूवमेंट के साथ आराम से मूव हो जाना चाहिए। ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं। इससे क्या हो जाएगी कि आपको मैंने हेड चेक करके बता दिया, लेकिन चूंकि इसका जो साइज़ है हमारे गाल वगैरह का, चिक का, ठीक है, उसके अलावा जॉ का साइज़ अलग अलग होता है, तो उस पर भी रोल आ जाता है कि जब आप पहन के इस तरह की चीज़ों को चेक कर लोगे तो वहाँ पर भी साइज़ बहुत हद तक क्लियर हो जाता है और इस तरह से आप एक अच्छा हेलमेट, एक अच्छे साइज़ का हेलमेट अपने लिए चुन पाओगे। फ्रेंड्स, वीडियो यहाँ तक देखने के बाद आप अच्छी तरह समझ गए होंगे कि भाई हेलमेट जो सही साइज़ का है वो अपने हेड के अकॉर्डिंग आपको कैसे चुनना चाहिए। अब हम लोग बात करते हैं कि जो डिफरेंट अलग-अलग ब्रांड है वो अलग-अलग जो हेड का साइज़ है एज पर सेंटीमीटर, कितने सेंटीमीटर का हेड है उसके अकॉर्डिंग अपना जो ब्रांड है उसका कौन सा हेलमेट साइज़ रिकमेंड करती है। तो चलिए मैं एक एक करके हर एक ब्रांड का जो साइज़ है, जो चार्ट है वो आपको शो कर देता हूँ। इंपॉर्टेंट डेटा है तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेके जरूर से रख लेना। फ्रेंड्स, मैंने अपने हेड का साइज़ भी मेज़र किया इस सेम तरीके से और मेरे हेड का जो साइज़ निकला वो निकला 58.5 सेंटीमीटर। और वैसे भी मैं अपने लिए लार्ज साइज़ के हेलमेट को ही प्रीफर करता हूँ। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आज की इस वीडियो में मैंने हेलमेट के बारे में जो जानकारी आपके साथ शेयर की वो आपको पसंद आई होगी। उम्मीद है ये जानकारी आपके लिए नई होगी और यूजफुल भी रही होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दें ताकि आने वाली इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.